नमस्कार दोस्तों, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में UGC -NET के Previous year question को लेकर उपस्थित हुई हूँ। उम्मीद है कि इन प्रश्नों में से आपको कुछ न कुछ प्रश्न परीक्षा में देखने को जरूर ही मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं प्रश्नों के क्रम को। पहला प्रश्न है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? ऑप्शन है ज्ञान प्रकाश शास्त्री, स्वामी श्रद्धानंद, राजा राममोहन राय, पंडित चमुपति। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, राजा राममोहन राय। ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राममोहन राय ने 1828 ईस्वी में कलकत्ता में किया था। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का प्रचारक कौन था? ऑप्शन है मिहम, Mahatma Gandhi, Nivedita, Annie Besant. Option तीसरा सही होगा, एनी बेसेंट। इन्होंने थियोसोफिकल सोसाइटी के प्रचारक एनी बेसेंट थी और इनकी स्थापना मैडम ब्लावत्सी और कर्नल आलकाट द्वारा 1875 ईस्वी में न्यूयॉर्क में की गई थी। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, केंद्रीय हिंदी संस्थान का मुख्यालय स्थित है। ऑप्शन है लखनऊ में, वाराणसी में, नई दिल्ली में, आगरा में। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, आगरा में। केंद्रीय हिंदी संस्थान का मुख्यालय भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अधीन केंद्रीय हिंदी संस्थान एक उच्च शैक्षणिक और शोध संस्थान है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, इनमें से डॉक्टर नागेंद्र की कौन सी पुस्तक साहित्य अकादमी से पुरस्कृत हुई है? ऑप्शन है आस्था के चरण, रस सिद्धांत, विचार और अनुभूति, रीति काव्य की व्याख्या। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, रस सिद्धांत। इस पर इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, रामदरस मिश्र को उनकी किस कृति पर वर्ष 2015 के लिए हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? तो यहाँ पर जो ऑप्शन है, देखिए ऑप्शन है कितने बजे, दूसरा ऑप्शन है आग की हंसी, तीसरा ऑप्शन है बबूल और कैक्टस, चौथा ऑप्शन है बिना दरवाजे का मकान। तो इस प्रकार से ऑप्शन यहाँ पर दूसरा सही हो जाएगा, आग की हंसी। आग की हंसी ये इनका कविता संग्रह है जिस पर इन्हें वर्ष 2015 में हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था।
आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, प्रसिद्ध समीक्षक रमेश कुंतल मेघ को उनकी किस कृति के लिए वर्ष 2017 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया? ऑप्शन है, पहला अथातो सौंदर्य जिज्ञासा, साक्षी है सौंदर्य प्रश्नी, क्योंकि समय एक शब्द है, विश्व मिथक करिसागर। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस कृति को संगीत नाटक अकादमी का प्रथम पुरस्कार उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्राप्त हुआ? ऑप्शन है, आषाढ़ का एक दिन, आधे अधूरे, लहरों का राजहंस, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, आषाढ़ का एक दिन। आषाढ़ का एक दिन यह मोहन राकेश द्वारा रचित नाट्य विधा है और यह जो नाटक है यह यथार्थवादी नाटक है। इसका प्रकाशन उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में किया गया। इसे हिंदी नाटक के आधुनिक युग का प्रथम नाटक भी कहा जाता है। आषाढ़ का नाट आषाढ़ का एक दिन नाटक यह महाकवि कालिदास के जीवन पर आधारित है। तो इन सब तथ्यों को भी आपको याद रखना है। प्रश्न जरूरी नहीं है कि यही सेम आ जाए, इसमें से और भी प्रश्न बन सकता है कि आषाढ़ के नाटक का प्रकाशन वर्ष क्या है। तो प्रकाशन वर्ष सन उन्नीस सौ उनसठ में इनको इस नाटक पर सर्वश्रेष्ठ नाटक होने का इन्हें पुरस्कार भी प्रदान किया गया था और आधुनिक युग का प्रथम नाटक भी इसे कहा जाता है। और ये किसके जीवन पर है? महाकवि कालिदास के जीवन पर है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, कैलाश वाजपेयी की साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित काव्य कृति है। ऑप्शन है, पहला देहांत से हटकर, महास्वप्न का मध्यांतर, हवा में हस्ताक्षर, पृथ्वी का कृष्ण पक्ष। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, हवा में हस्ताक्षर। यह इनका कैलाश वाजपेयी का यह कविता संग्रह है और वर्ष 2009 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से इन्हें इस कविता के लिए सम्मानित किया गया। तो इसका समय भी आपको याद रखना है और हवा में हस्ताक्षर यह कविता संग्रह है, इसको भी याद रखना है। तो एक साथ एक प्रश्नों के साथ अगर मैं व्याख्या कर रही हूँ जिस प्रश्न पर, तो समझिए, उसको ध्यान दीजिए और एक प्रश्न के साथ साथ तीन तीन चार चार प्रश्न भी यहाँ पर क्लियर हो रहा है। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना ऑप्शन है 1960 ईस्वी में, 1965 ईस्वी में, उन्नीस ईस्वी और 1955 ईस्वी। तो वर्ष 1961 ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार की 1961 ईस्वी यहाँ पर सही है और ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो यहाँ पर आप ठीक कर लीजिएगा। इस पुरस्कार को सर्वप्रथम वर्ष 1965 में मलयालम लेखक को जी शंकर कुरूप को उनकी साहित्य कृति ओट का कुशल बांसुरी के लिए दिया गया था। तो इस प्रकार से ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना को कहा जाए अगर तो वर्ष 1961 में की गई थी। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर प्राप्त हुआ था? ऑप्शन है महाप्रस्थान, संपूर्ण रचना कर्म, वनपाखी सुनो, संशय की एक रात। यहाँ पर जो ऑप्शन सही होगा, वर्ष 1900 नरेश मेहता को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था किस रचना पर? तो वर्ष उन्नीस सौ बावन ईस्वी में इनको यह संपूर्ण रचना कर्म पर, तो किसी एक पर नहीं, यहाँ पर संपूर्ण रचना क्रम पर इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। कब? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। और ये नरेश मेहता दूसरे सप्तक के भी प्रसिद्ध और प्रमुख कवि के रूप में हैं। तार सप्तक आपने पढ़ा होगा तो ये जरूर देखा होगा, ये दूसरे सप्तक के कवि हैं। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, देखिए छोटा सा ये प्रश्न देखने में लग रहा है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ? ऑप्शन है दिनकर पंत, अज्ञेय, सुरेंद्र वर्मा। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही हो जाएगा, चौथा ऑप्शन सही होगा, सुरेंद्र वर्मा। सुरेंद्र वर्मा को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ है। सर्वप्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले कौन कवि हैं, उनका नाम आप कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं और ये भी बताएं कि उनको किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया था। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न है, देखिए प्रश्न आ ही गया, ज्ञानपीठ पुरस्कार से पुरस्कृत कवि, पुरस्कृत कृति, यहाँ पर कृति दिया हुआ है, कवि ना पूछकर अब कृति पूछा जा रहा है कि किस कृति को पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। ऑप्शन है कामायनी, पल्लव, परिमल और चिदम्बरा। तो ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, चिदम्बरा। ये किन की रचना है? सुमित्रा नंदन पंत की। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, महादेवी वर्मा को किस काव्य संग्रह पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया? तो महादेवी वर्मा को देखिए उन्हीं की सारी रचनाएं हैं, यामा, निहार, नीरजा और सांध्य गीत। तो उनको यामा पर ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस लेखक को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला? ऑप्शन है नरेश मेहता, दिनकर नागार्जुन, निर्मल वर्मा। तो यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा, सही उत्तर की पहचान आप लोग भी करते रहिए। तीसरा ऑप्शन सही होगा, नागार्जुन। इनको जो है सो ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला था। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न है अगला, वर्ष 2017 का ज्ञानपीठ पुरस्कार निम्नलिखित में से किस लेखिका को दिया गया है? ऑप्शन है कृष्णा सोबती, मृदुला गर्ग, चित्रा मुग्दल, मन्नू भंडारी। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, कृष्णा सोबती। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित कौन रचनाकार नहीं है? देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार से कई सारे प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं, तो ऑप्शन इसका दूसरा सही हो जाएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित रचनाकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी नहीं है। तो यहाँ पर किसी बड़े कवि का नाम देखकर आप सही उत्तर नहीं लगा सकते हैं, इसके लिए आपको उत्तर की जानकारी जरूर चाहिए। अगला प्रश्न है, ज्ञानपीठ पुरस्कार किससे संबंधित है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार किससे संबंधित है? हिंदी भाषा से, तमिल भाषा से, संस्कृत भाषा से या सभी भारतीय भाषाओं से? तो यहाँ पर ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार सभी भारतीय भाषाओं से संबंधित है। प्रश्न अगला है, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं किए गए कवि हैं रामधारी सिंह दिनकर, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत, नरेश मेहता। तो ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, जयशंकर प्रसाद ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित नहीं किए गए हैं। प्रश्न अगला है, रामधारी सिंह दिनकर को किस कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था? ऑप्शन है उर्वशी, कुरुक्षेत्र, श्यामधेनु, हुंकार। तो यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा वह सही उत्तर है उर्वशी। प्रश्न अगला है, गढ़वाली लोक साहित्य का विवेचनात्मक अध्ययन ग्रंथ के लेखक हैं। ऑप्शन है doctor Shivanand Nautiyal, Sandeep Rawat, Mohanlal Babulkar, doctor Gopi Chandra Chatak. Option तीसरा सही हो जाएगा, मोहनलाल बाबुलकर।
आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। पंत को किस काव्य कृति पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो इनको चिदम्बरा पर मिला था, इस पे पहले ही चर्चा हो चुकी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस रचनाकार को ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार मैथिली शरण गुप्त को भी नहीं मिला है। तो यहाँ पर ऐसे जाने माने और प्रसिद्ध लेखकों का नाम दिया हुआ है जिससे आपको कंफ्यूजन हो तो आप एक बार साहित्य अकादमी पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार, व्यास सम्मान, इन सभी को जरूर देख ले परीक्षा से पहले। अगला प्रश्न है, धूमिल को किस काव्यकृति पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था? ऑप्शन है कल सुनना मुझे, सुदामा पांडे का प्रजातंत्र, संसद से सड़क तक, किसी पर नहीं। तो यहाँ जो ऑप्शन सही है वह है कल सुनना मुझे। ऑप्शन पहला, धूमिल को कल सुनना, ये इनका क्या है? काव्य संग्रह है, जिस पर इनको वर्ष उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। अगला प्रश्न है, उत्तर कबीर पर व्यास सम्मान पाने वाले रचनाकार हैं। ऑप्शन है कुंवर नारायण, केदारनाथ सिंह, रामविलास शर्मा, भवानी प्रसाद मिश्र। तो ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, केदारनाथ सिंह। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, टॉलस्टॉय और साइकिल किस की काव्य कृति है? ऑप्शन है लीलाधर जगुरी, अरुण कमल, ज्ञानेंद्रपति, केदारनाथ सिंह। तो ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, अरुण कमल। अरुण कमल, टॉलस्टॉय और साइकिल ये इनकी काव्य कृति है जिसका प्रकाशन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ था। तो आपको साथ साथ में प्रकाशन वर्ष भी याद रखना है। प्रश्न अगला है, लीलाधर जुगुरी को उनके किस कविता संग्रह के लिए वर्ष 2018 का व्यास सम्मान दिया गया? ऑप्शन है घबराए हुए शब्द, ईश्वर की अध्यक्षता में, अनुभव के आकाश में चांद, जितने लोग उतने प्रेम। तो यहाँ पर ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, जितने लोग उतने प्रेम। प्रश्न अगला है, महादेवी वर्मा के काव्य संग्रह नीरजा के लिए उन्हें कौन सा पुरस्कार मिला था? ऑप्शन है मंगला प्रसाद परितोषित, भारत भारती, सकसरिया पुरस्कार, साहित्य अकादमी। तो ऑप्शन सही हो जाएगा तीसरा, सिकसरिया पुरस्कार इनको नीरजा काव्य संग्रह के लिए दिया गया था। महादेवी वर्मा छायावादी कवयित्री है।
अगला प्रश्न है, वर्ष 2018 के साहित्य अकादमी पुरस्कार से किस लेखिका को सम्मानित किया गया? ऑप्शन है मन्नू भंडारी, गीताश्री, चित्रा मुग्दल, मृदुला गर्ग। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, मृदुला गर्ग। वर्ष 2018 का साहित्य अकादमी पुरस्कार चित्रा मुग्दल को पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा उपन्यास हेतु इनको प्रदान किया गया था। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न अगला है, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ था? ऑप्शन है दिल्ली, नागपुर, मॉरिशस, लंदन। तो प्रथम हिंदी सम्मेलन जो है यह नागपुर में हुआ था। नागपुर महाराष्ट्र राज्य में है। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। तो यह सम्मेलन 10 से 12 जनवरी यानी दो दिन चला था सन 1975 ईस्वी में। तो इसको भी आपको याद रखना है। ये सभी प्रश्न आपको कैसा लगा वीडियो में हमें कमेंट के माध्यम से अवश्य बताइएगा। वीडियो आपको कैसा लगा।